Radio Hindustan. नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मेरी आवाज़ भी आप सुन रहे हैं। मैं हूं आपका दोस्त Parijat। Radio Hindustan पर हमेशा की तरह मैं आपका स्वागत करता हूं। व्यवहार की बात आज की बात है। व्यवहार में एक चीज़ का हम लोगों को ध्यान रखना है। संस्कृत में कहते हैं अति परिचयात अवज्ञा, और इंग्लिश में मैंने खुद बना दिया है if you are easy they are busy. अगर आप सरल हो गए तो वो गरल हो जाएंगे। समझे ना आप मेरी बात। दुनिया वाले बहुत समझदार हैं, शायद आप उतने समझदार नहीं हैं। अगर इस दुनिया में सरवाइव करना है तो कुछ चीज़ों की तो आपको ज़रूरत पड़ेगी। जितने आप सरल हो जाएंगे उतने ही तरल हो जाएंगे और दुनिया वाले आपके सामने गरल हो जाएंगे। आप अस्तित्व खो बैठेंगे। इसलिए अस्तित्व को बनाए रखने के लिए जीवन में आपको ज़रूरी है कि आप एक सामंजस्यपूर्ण व्यवहार करें। सरलता के साथ-साथ बुद्धिमत्ता का भी परिचय देना है। इसलिए इतने सरल नहीं हो जाना है कि जो सर्प सरल हो जाता है, दंतहीन, विषहीन, गरलहीन हो जाता है तो उसको बच्चे भी कूट देते हैं। इसलिए आपको मैंने सर्प नहीं कहा, लेकिन अस्तित्व बचाने के लिए आपको मैंने कहा कि वो जो विषधर है वो भी अगर सरल होता है तो उसका जीना मुश्किल हो जाता है। आप तो बिना विष के मनुष्य के रूप में इस दुनिया में है। If you are easy they are busy, यानी कि आपको एक सीमा तक लोगों को अपने करीब आने देना है, उसके आगे मत आने दीजिए। जितने आप आसान हो जाएंगे, जितने आप खुल जाएंगे, प्याज की तरह अपनी ज़िंदगी की, अपने दिल की, अपने दिमाग की परतें खोल देंगे, उतना ज़्यादा लोग आपका फ़ायदा उठाएंगे। आप समझे ना, जितने ज़्यादा आप अपने आप में समाये हुए हैं, इंट्रोवर्ट है, उतना लोग आपसे डरेंगे, आपका वजन बढ़ेगा। और जितना आप खुलेंगे लोग आप पर चढ़ेंगे, क्योंकि वो आपको समझ जाएंगे। वो समझ जाएंगे कि आप सरल हैं, वो समझ जाएंगे कि आप एक मुर्गा हैं, पके पकाए मुर्गे हैं, प्लेट में धर के बस खाना है। आप इस दुनिया में मुर्गे बनकर के नहीं आए कि लोग आपको खा जाएं। याद रखिए, मैं नहीं कह रहा कि चारों तरफ नरभक्षी है, लेकिन वो कम भी नहीं है। अगर आप उनके सामने पके पकाए मुर्गा बन जाएंगे तो वो नरभक्षी भी बन जाएंगे। इसलिए आपको याद रखना है, अपना वजन आपको खुद बनाना है और खुद ही एक मुर्गा बनकर के अपने आप को सामने वाले के प्लेट पर पेश नहीं कर देना है, क्योंकि ये दुनिया चालाक लोगों से तो भरी हुई है। इससे आप मेरी बात से असहमति नहीं जता सकते, मुझे पता है। इसलिए if you are easy they are busy. Easy मत होइए, सीमा में रही रखिए और सीमा में रहिए, किसी को सीमा के आगे बढ़ने मत दीजिए। इसी के लिए आप थोड़ा सा इंट्रोवर्ट रहिए, थोड़ा सा गंभीर रहिए, थोड़ा सा कम खुलिए और सबसे बड़ी बात कहूँगा, सबसे बड़ी बात, थोड़ा सा कम बोलिए। जितना कम बोलेंगे उतना आपका वजन बढ़ेगा, आपको लोग गंभीरता से लेंगे क्योंकि आपको लोग गंभीर मानेंगे, और जितने आप हल्के होते जाएंगे उतना लोग आपको गुब्बारा समझ करके किक मारेंगे। याद रखिए, आप गुब्बारा नहीं है, लोग उड़ा देंगे आपको हवा में और फिर एकदम से आपकी हवा ख़त्म हो सकती है, आपका अस्तित्व समाप्त हो सकता है। एक छोटी सी पिन की चुभन आपको अस्तित्वहीन कर सकती है। मेरे कहने का कुल मिलाकर यह मतलब है कि समाज में अगर आपको जीना है तो जंगल का यह नियम मानना पड़ेगा कि अपने आप को छोटा मत करो, वरना आपसे बड़ा आपको खा जाएगा। अगर वो बड़ा है तो मैं यह, ये नहीं कह रहा आपसे कि आप उससे बड़े हो जाएं जो आपके आसपास है, लेकिन उनसे कमतर ना अपने आप को रखें, उनसे छोटे ना हो जाएं। इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपना वजन खुद बढ़ाएं और आपका वजन बढ़ेगा आपकी गंभीरता से, आपकी गुरुता से, आपकी गहनता से। वही आपकी मजबूती होगी, वही आपकी शक्ति होगी। इसलिए जितने आप शांत होंगे, जितना आप कम बोलेंगे, जितने आप संजीदा होंगे, दुनिया वालों से उतनी ही इज्जत आपको मिलेगी और उतने कम चांसेस होंगे कि लोग आपका फ़ायदा उठाएं। याद रखिएगा, बड़ी व्यवहार की बात मैंने कही है, if you are easy they are busy. चलता हूं आपसे, हमेशा की तरह अनुमति लूंगा। करते रहिए काम, सुनते रहिए Radio Hindustan और बोलते रहिए जय श्री राम। पानी बचाइए, सबको सिखाइए, पेड़ लगाइए, सबको सिखाइए। राम राम।
Radio Hindustan.